हलो फ्रेंट, वेलकम टू येश्टे टिटोरियल लोटो प्यानल, फ्रंट समलोक सिविक सिर्वेजन क्लास का बहुत तरवा पाट देखेंगे, जो आपके टेजीटी, पीटी, जीएसी प्रोक्ता परिछा सभी एकजाम के लिए कापरी बात पूर है, इसके पहले का पाट हैं, जो आपके एकजाम के लिए सारे प्रेक्टिस एट को तैर के गए हैं, तो वीडियो को अंतक ग्योड़ देखेगा, अगर वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिएगा, लाइक कीजेगा, दोस्तों में शेयर भी कर दीजेगा, बेल आइकन पर प् खांगा, नामक पुस्तक का लिएखा कौन है, तो यहां पर भी आपसरन आप का करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, कालमार्ष ने राजनीतिक अरसाथ की एक समिच्छा इस पुस्तक को लिखा था, अठारे सो उनसर्ट इस भी में, ठीक है, तो यहां पर भी आपसरन करेक्ट हो कालमार्च का देखें तो अन्नभी महत्पूर्ण पुस्तके हैं जो परिच्छा में कई बार पूछे जा चुके हैं इसमें है दिपावर्टी आफ फिलास्फी दिपावर्टी आफ फिलास्फी 1944 में ये लिखा था ठीक है एक पुस्तक और पुछा जाता है दे एकनॉमिक एंड फिलास्फिकल मैंनो क्रिफ्ट ये लिखा था 1844 में और एक पुस्तक और है दे सिविल वार इन फ्रांस जिसको लिखा था 1881 में और एक पुस्तक और है दे गोथा प्रोग्राम इस सभी पुस्तके जो है कालमार् तो यहां पे भी आपसन करिक्ठ जाएगा अगला कोशन है राजनीतिक चिंतन का आरंभ यूनानियों से होता है यह कथन है बारकर महोदे का ए आपसन आपका इसमें करिक्ठ जाएगा बारकर महोदे ने कहा था जो राजनीतिक चिंतन का आरंभ हुआ वो यूनानियों से हुआ तो यहाँ पे ए आप्सन सही हो जाएगा अगला कोशन है प्लेटो के आदर्स राज की विशेस्ता निम्न में से कौन सी नहीं है पूछा है तो यहाँ पे सही उत्र हो जाएगा पूरुष प्रधान परिवार ये उसकी विशेस्ता नहीं थी ठीक है डी आप्सन करेक्ट हो जाएगा पूरुष प्रधान परिवार की विशेस्ता प्लेटो के आदर्स राज की विशेस्ता नहीं है रिपब्लिक में प्लेटो के समस्त चिंतन का केंद्रिय विशे जो है आदर्स राज है अपने राज के भब्बभवन के निर्माड हेत उसने न्याय सिध्धान्त को आधार सिला तता सिख्छा योजना एवंग सामेवाद के सिध्धान्त का आधार जो है अस्तंब के रूप में प्रियोग किया है ठेक है तो वहाँ पे आदर सराज्य का प्रियोग सभी जगय किया है ठेक है पुरुस्थ प्रधान परिवार की कोई उसमें बर्डन नहीं किया गया है तो D आपसन आपका करेक्ट हो जाएगा क्योंकि यहाँ पे नहीं पूछा है प्रेश्ण में अगला कोशिय है समान इच्चा का सिध्धान कि इस ने प्रिदपादन किया था समान इच्चा का सिध्धान तो आप लोग जनते होंगे रुसो ने किया ठेक है रुसो ने दो प्रकार की इच्चाओं का बात कहा था एक आदरसे इच्षा और एक था आपका यथार्थ इच्षा ठीक है तो यथार्थ इच्षा दो था उसमें उन्होंने बताया था मानव इच्षा का वह बाग जो स्वार्थ, प्रेरित, संकिर्ड, इस्थिरः और व्यक्तिगत हितों का आधार होती है और उन्होंने आदर्स इच्छा में बताया था कि मनों से की वह उच्छा जो विबेक और लोग के हितों पर आधारित होती है और उसका लक्ष सर्व कल्यान होता है ठीक है तो इन दोनों इच्छाओं को भी याद रखिएगा ये भी यहां से भी प्रशन पूछे जाते हैं ठी अधार्स इच्छा क्या होता है रूसोंनों कितने प्रकार की इच्छाओं बताई है इन सभी पॉइंट को आप लोग याद रखिएगा डी आप्सन करेक्ट हो जाएगा अगला कोशन है राजनीत बिज्ञान का स्वतंतर बिज्ञान के रूप में निम्न में से किसे ने विचार दिया था राजनीत बिज्ञान का स्वतंतर बिज्ञान के रूप में विचार किसे ने दिया था सबसे पहले तो ये अरस्तु ने दिया था डी आप्सन करेक्ट हो जाएगा अरस्तु ने राजनीत बिग्यान को एक स्वतंतर बिग्यान के रूप में माना है राजनीत बिग्यान के स्वतंतर बिग्यान की गरिमा परदान करने का जो कार है अरस्तु के दोरा किया गया है उसने नीति सास्तर और राजनीति सास्तर में अंतर किया उसने राजनी इतिसास्त्र को उच्छी कोड़ी का विज्ञान माना है यह राजनीत विज्ञान का जनक भी माना जाता है और राजनीत विज्ञान को उच्छी कोड़ी का विज्ञान भी माना है सारे पॉइंट को याद रखिएगा D option correct हो जाएगा अगला कोशन है डिसकार्शिस आन आर्ट एंड साइंस नामक पुस्तक के लेखक कौन है तो इस पुस्तक के लेखक है रूसो ए आपसन करेक्ट हो जाएगा इस पुस्तक को रूने सतरे सो पचास इस भी में लिखा था ठीक है और इसमें रूसो ने बताया था कि विज्ञान और कला ने मनुष्य की अवनती में क्या योगदान दिया है इस पुस्तक में इन बातों की परचर्चा की गई है ठीक है और हाफ्स की एक मातपूर्ण पुस्तक है इसको याद रखिएगा डी सीवे ये हाफ्स की पुस्तक है बहुत इंपार्टेंट है लेवियाथन हो गया लेवियाथन भी हाफ्स की पुस्तक है एलिमेंट्स आफ ला ये भी हाफ्स की रचना है डी कारपोर ये भी हाफ्स की रचना है ठीक है तो सारे पुस्तकों को आप लोग ध्यान में रखिएगा अलाग की एक सबसे महत्वपूर्ट पुस्तक का आती है उस पुस्तक का नाम है सासन पर दो निबंद ये इसकी पुस्तक है किसकी? जानलाग की सासन पर दो निबंद सारे point को note करते रहिएगा एक दो बार जब revision कर लेंगे तो आपके दिमाग में set हो जाएगा तो यहाँ पर प्रशन के नुसार A option आपका correct हो जाएगा Discourses on the art and science के लेखक हैं अगला question है ओट देने का अधिकार एक कैसा अधिकार है तो यह एक बिधिक का अधिकार है D option correct हो जाएगा ओट देने का अधिकार एक बिधिक का अधिकार माना जाता है अगला question है भारती संबिधान की निमलिखित में से कौन सी अनसूची राजसभा में अस्थानों के आवंटन से संबंदित है राजसभा में अस्थानों के अवंटन से संबंदित है कौन सी अनसूची है वो तो वो चोथी अनसूची है D option correct रहेगा भारती संबिधान के चोथी अनसूची में भारत के सभी राजियों और संग सासिच छेत्रों के राजसभा में प्राप्त प्रतिनिरेत का भेवरण दिया गया है जिसमें संग सासिच प्रदेशों में सिर्फ दिल्ली और पंडचेरी सामिल है इसको भी आप लोग याद रखेगा और उत्तर प्रदेश में राजसभा की सरवादिक सीटे कितनी है 31, 31 सीटे है और संबिधान की जो तीसरी अनसूची है ये क्या बताता है तीसरी अनसूची में सपत या प्रतिज्यान के प्रारूप और इसकी तास संसत के सदस्यों वे संग के मंत्रियों उच्चतम न्यालाय उच्च न्यालाय के नाधीसों राज बिधान मंडल के सदस्यों वे मंतरियों तो था भारत के नियंतरक महालेखा परिष्छक को दिलाये जाने वाले सपत के बारे में तीसरी अनसूची में बर्डन किया गया है इसको भी आप लोग जानकारी रखिए ठीक है और ये पांचवी अनसूची क्या बताता है पां असाम हो गया में घाले त्रिपुरा और मिजोरम के जनजात छेत्रों के परसासन के बारे में उपबंद किया गया है यहां पर प्रशन फंस्ता है पांचवी अनसूची में भी अनसूची जनजातियों के छेत्रों के परसासन वें नियंतर संबंद है और छेठी में भी है ल कोनों में आप लोग डिफरेंस को भी याद रखिएगा यहां पे प्रशन के अनुसार आपका भी आप्शन करेक्ट हो जाएगा अगला कोशन है निम्लिठित में से अनमेल को बताईए मतलब बेमेल को बताईए ये बताना आपको तो नहरू बोस हो जाएंगे बेमेल ठीक है नहरू बोस का युग मुसाही नहीं है पंडिज्वालाल नहरू नरम दल के नेता थे और बोस क्या थे ये गरम दल के नेता थे ठीक है तो यहाँ पे आप लोग ये अंतर जानिएगा तो यहाँ पे सी आफसन सही हो जाएगा और इसमें देख लिजिए बाल गंगा धर्तिलक लाला राजपत्र आए बीपिन चंद्रपाल ठीक है बीपिन चंद्रपाल हो गए ये क्या थे तो ये गरम दल के नेता थे ये दोनों गरम दल के नेता थे और गुपाल किष्ट गोखड़े और दादा बाइनोरोस जी ये उदारवादी दल के नेता थे और जैप्रकाश नारायन रामनोहलोया ये समाजवादी विचारधारा के थे ये उदारवादी थे ये गरम दल के थे और इसमें एक गरम थे एक नरम थे ठीक है तो यहाँ पे ब लिखित में से एक मुख्यमंत्री का राजपाल के प्रती कर्तब नहीं है पूछा है तो अपने दल की नीतियों के बारे में सूचित करना उनका कर्तब नहीं है तो यहाँ पर पहला यह आपका सही हो जाएगा पहला ही मतलब उनका कर्तब भी नहीं है कि वो अपने दल के नीतियों के बारे में जा करके बताए ठीक है अनुशेद 166 के अनसार जो है प्रतेक राजी के मुख्रमंत्री का यह कर्तब भी होगा आईशा कहा गया है अनुशे 167 में कि राज के सभी कारियों के प्रसाशन संबंधी और विधान बिषयक प्रस्थानाओं संबंधी मंतिपरसत के सभी बिनिश्चे को राजपाल को सूचित करें दूसरा कहा गया है कि राजी के कारियों में प्रसासन संबंधी और बिधान बिस्यक प्रस्थापनाओं संबंधी जो जानकारी राजबाल मागे वह दें और तीसरा कहा गया है, किसी बिसाय को जिस पर किसी मंतरी के बिनिश्चे कर दिया है, किन्तु मंतरी परसर ने बिचार नहीं किया है, राजबाल दौरा आप एच्छा किये जाने पर परिशत के समझे जो है बिचार के लिए रखे, तो ये दो तीन बाते कहीं गई हैं, अनुच्छेद में राष्टपती को सूचना का अधिकार दिया गया है तो ये अनुच्छेद 78 में है ठीक है सी आपसन करेक्ट हो जाएगा बारती छम्मिदान के अनुच्छेद 78 के अनुच्छेद 78 के अनुच्छार जो है प्रधान मंत्री का यह करताप भी होगा कि वे अनुच्छेद 52 में का गया है कि इसकी अनुच्छार भारत का एक राश्पती में क्या क्या गया है 01 के अंदर गत कह इंदर के अंदर करेक्ट चलाने की प्रत्रीय के अपभंद किया गया है अगला कोचन है निम्लिकित में से किस अधिकार का वर्डन डाक्टर भीम राव अंबेड कर ने संभीधान के हिदय एवंग आत्मा के रूप में कहा है तो आप लोग जानते होंगे संभाइधानी कुपचारों का अधिकार डिया अप्सन करेक्ट हो जाएगा ठीक है अनुछे अधिकार के अंतरगत जब किसी व्यक्त के मोल अधिकारों का उलंगन होता है तब हुआ उपचार के लिए उच्छतम नियाले की सरण में जा सकता है ठीक है अब मोल अधिकारों को परिवर्थित करने है तो उच्छतम नियाले को जो है पांच प्रकार की रिटों को जारी कर आफ्शेद 32 के अंतरगत तो यहां पे डिया अफशन करेक्थ हो जाएगा अगला कोशिन है गांधी जी का आत्मकतह कारसीर्सक क्या है तो सत्य के साथ मेरा प्रयोग डिया आफशन करेक्थ हो जाएगा गांधी जी की आत्मकता का सिर्शक है सत्य के साथ मेरा प्रयोग और इस पुस्तक का प्रकाशन कब हुआ था तो 1929 में ठीक है और हिंद स्वराज पुस्तक की लेखक भी गांधी जी है और इस पुस्तक की मूल रचना गुजराती में है और इसका प्रकाशन हुआ था 1909 में ठीक है तो ये इन तीनों पुस्तों को जाद रखिएगा A option, कौन सार D option correct हो जाएगा, अगला question है संप्रवता एक बिसेष्टता है, किसकी बिसेष्टता है, तो ये राज्य की, संप्रवता राज्य की बिसेष्टता है, यह राज्य का परम आवश्यक तत्त माना जाता है ठीक है इसके अभाव में हम राज्य की कलपना ही नहीं कर सकते राज्य अपनी इसी लक्षण के कारण जो है आंतरिक द्रिष्टी से सरबोच और बाहि द्रिष्टी से सुतंत्र होता है गार्णर ने कहा था न कि प्रभुसत्ता राज्य की ऐसी विश्टा है जिसके कारण में कानून की द्रिष्ट से केवल अपनी इच्छा से बढ़ा होता है अन्य किसी की इच्छा से नहीं कोई अन्य सकती उसकी अपनी सकती को सीमित नहीं कर सकती है ये गार्णर ने खा था किसके संप्रबता के बारे में, राजी के बारे में तो वी आफसीन आपका करक्ठ हो जाएगा अगला कोचन है निम्रिकित कतनों में से कौन सा सही है लाक ने सरकार और राजी जैसे सब्धों में भरम उत्पन किया है तो ये तो सही है नहीं है लाग सरकार को राजे से स्रेष्ट मानता है ते भी तो गलत है हो गया लाग ने सरकार और राजे में बिभेद किया है ये सही है आपका ठीक है उन्होंने बिभेद किया था और लाग ने सरकार और राजे में बिभेद नहीं यह गलत हो जाएगा ठीक है तो कौन सा सही हो जाएगा लाक ने राज्य और सरकार में बिभेद किया था ठीक है तो यहाँ पे सी आफसन करेक्ट हो जाएगा और उन्होंने राज्य के बारे में और बेभी से स्थाई बताई थी उन्होंने बताई था राज्य मुनिस्ट के लि ठीक है तो see option correct हो जाएगा